अगर आप आधार कार्ड में लगी हुई पुरानी फोटो को देखकर बोर हो चुके हैं तो आप इसे बहुत आसान तरीके से बदलवा सकते हैं आपको बता दें कि आज के समय में आधार कार्ड सरकारी सुवदाओं का लाब उठाने के लिए एक देहत ही जरूरी डॉक्यमेंट हो गया है ऐसे में आधार कार्ड से जुड़ी किसे भी अपडेट की जानकारी लोगों को जरूर होनी चाहिए दरसल आधार कार्ड की जरूरत सरकारी से लेकर नीजी संस्थानों में भी पड़ती है कई बार देखने में आया है कि लोग आधार कार्ड में लगी हुई अपनी फोटो को देखकर नाखुश होते हैं और कई बार तो उसको लेकर उनका मजाग भी बन जाता है ऐसी स्थिती में अगर आप आधार कार्ड में अपनी फोटो को बदलवाना चाहते हैं तो आप बेहद आसान तरीके से इसे कर सकते हैं भारतिय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण यानि UIDAI आधार कार्ड होल्डर को फोटो को अपडेट करने के लिए अनुमती देता है आज के इस रिपोर्ट में हम आपको आधार कार्ड में फोटो बदलवाने का बेहद ही आसान तरीका बता रहे हैं दरसल कोई भी आधार कार्ड होल्डर अपने निकटतम आधार नामांकन केंद्र पर जाकर पूटो को बदलवा सकता है आधार कार्ड होल्डर को सबसे पहले UIDAI की वेबसाइट UIDAI.gov.in पर लॉगिन करना होगा इस प्रक्रिया के बाद कार्ड होल्डर को आधार नामांकन फॉर्म डाउनलोट करना होगा और अपने पास की आधार नामांकन केंद्र पर इस आधार नामांकन फॉर्म को भर कर जमा करना होगा नमांकन केंद्र पर मौजूदा करमचारी आधार काज होल्डर की बायो मैट्रक जानकारी के साथ फोटो लेगा काज होल्डर को शुल्क के रुपे में 25 रुपे और GST लेकर फोटो अपडेट कर देगा काज होल्डर को करमचारी की ओर से URN के साथ एक स्लिप भिया जाएगा इस URN के जरिये आधार काज में फोटो बदल गई है या नहीं इसे चेक किया जा सकता है आपको मारे ये वीडियो कैसा लगा और आप बिजनेस से जुड़ी किस टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हैं कमेंच करके जरूर बताएं हाँ एक और बात अगर आपने अभी तक हमारी चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर ले ताकि बिजनेस सेक्टर से जुड़ी तैजा खबरे ज्यादा सी ज्यादा संख्या में आप तक पहुच सके